नमस्ते, स्वागत है आपका मेरे चैनल RohitSpeaks पर। और आज मैं अ, आज का टॉपिक मैं acid reflux या Heartburn या नॉर्मली एसिडिटी हो सकता है, पर ये थोड़ा सा डिफरेंट है एसिडिटी से। इसको acid reflux बोलते हैं। इसमें जहाँ पे आपको आपके चेस्ट, आपके स्टमक के ऊपर से यहाँ के एरिया में से बर्न से जलने का ऐसा एहसास हो, उसको acid reflux बोलते हैं। और उसमें होता क्या है कि आपका जो स्टमक का जो जूस होता है वो बहुत एसिडिक रहता है। यूजुअली उसका अगर आपको साइंस में बोले तो पीएच उसका तीन से साढ़े तीन के बीच में रहता है। पानी का पीएच होता है सात के अराउंड, तो वो साढ़े तीन रहता है ताकि वो आपके सारे फूड लोग को डाइजेस्ट कर सके। और स्टमक के जो ऊपरी हिस्से में एक स्टम मसल का हिस्सा होता है, उसको स्पिंक्टर कहते हैं। वो एक तरफ बंद होता है, खुल ऐसे खुल, खाना खाएँगे वो ऐसे खुलता है फिर ऐसे बंद हो जाता है, ठीक है। तो वो जब बंद रहता है तो वो अलाउ नहीं करता ये स्टमक का एसिड ऊपर जाने के लिए, ताकि वो आपके फूड पाइप जो इसोफेगस बोलते हैं उसको बंद करे। क्योंकि स्टमक का जो अंदरूनी हिस्सा है वो वो एसिड को झेल सकता है, पर बाकी जो हिस्सा है ऊपर का वो उसको झेलेगा नहीं। तो अगर गलती से ये स्पिंक्टर खुल गया तो ये एसिड ऊपर जाएगा, फिर आपको फिर ऐसा वो ये पूरा एरिया ऐसा बर्न करेगा, क्योंकि वो एसिड है। हाँ, वो ले लाइन उसके लिए बना नहीं है। एसिड जहाँ पे जाएगा वो जलाएगा, तो वो जलने का एहसास होगा यहाँ से वहाँ तक का। और ये होता है अक्सर। तो जब आपके स्पिंक्टर खुल जाता है ज़्यादा ज़्यादा और बंद नहीं रहता है टाइम पे, तो ये आपका स्टमक का जो एसिड है वो ऊपर जाता है और आपके ये जो फूड पाइप बोलते हैं उसको एसिड है तो पी- जलाएगा थोड़ा सा, तो उसके से आपको जलने जलन का एहसास होगा उससे। तो उसको acid reflux बोलते हैं, या फिर नॉर्मली Heartburn बोलते हैं, चेस्ट पेन। तो नॉर्मली सिम्टम्स उसका यही है कि चेस्ट पेन है, जलने का एहसास होता है। अब जलन होगा तो ये पूरा ऐसा पूरा जलन हो गया है तो इन्फ्लेमेशन हो जाएगा, तो आप जो भी खाएँगे वो उसको आप निगल नहीं पाएँगे, क्योंकि वहाँ पे जल चुका है, तो वो धीरे काम नहीं करेगा उतना जल्दी। और जब भी कोई भी एसिडिक खाएँगे तो वो खट्टा जैसा खट्टा लगेगा। तो आप जितना भी आपके जो थूक वो धीरे धीरे उसको करेगा, आपका थूक थोड़ा सा खट्टा हो जाएगा, उससे आपको खट्टा का एहसास होगा। और अ, जितना एसिड ऊपर मुँह में आया, क्योंकि आपका स, जो भी सलाइवा है, थूक है, वो भी थोड़ा सा एसिडिक हो गया, उसके वजह से आपके टूथ में इरोजन होना अलग, अगर ये आपको ज़्यादा होता है तो ये कॉमन सिम्टम्स है acid reflux का। पर होता कैसे है ज़्यादा करके, ये मैंने जैसे ही बताया ना, ये स्पिंक्टर जब खाना खाया तो ऐसे खुलता है और खाना नीचे जाता है स्टमक में। पर ये अगर खुला रह गया तो फिर acid reflux ऊपर आता है और ये अपना स्टमक का एसिड ऊपर आएगा। तो होता ज़्यादा करके मोस्टली तो अगर आपने स्पाइसी फूड जैसे अपना फूड खाया नॉर्मली, ज़्यादा खा लिया स्पाइसी ये सब, मोस्टली अम, ये सब तो है, पर मेन जो रीज़न है, जो सब इस सब का कारण है, वो है अगर आपने सोने से पहले खाया अपना खाना और खा के तुरंत मतलब पंद्रह मिनट के अंदर अंदर आप लेट गए और सोने चले गए, तो क्या हो गया कि आपने खाना खाया, आपका स्फिंक्टर खुल रहा है बंद हो रहा है, खुल रहा है बंद हो रहा है, जैसे ही खाना खा के हो गया आपका, अभी आप गए सोने को, सोने को गए तो क्या होता है कि अगर आपको नींद लग गया तो बॉडी अपने उस स्टेट में चला जाता है ताकि आपको सोए। तो उसमें क्या मसल रिलैक्स, सब कुछ रिलैक्स होता है, तो ये स्फिंक्टर को टाइम नहीं मिला ठीक से बंद होने का, तो क्या हो जाएगा फिर वो हल्का सा भी खुला रहेगा तो धीरे धीरे आपका स्टमक एसिड आपके इसमें आएगा और आपको फिर वो सुबह उठेंगे तो वही ऐसा लगेगा अरे बड़ा जल रहा है, ये सब जल रहा है। और ये यूजली होता है एज के हिसाब से, अगर आप चालीस के ऊपर है तो ये ज़्यादा करके होगा। और कॉमन रीजन है आपने खा खा के तुरंत गए सोने, हैवी खाया लाइट खाया जो भी खाया, अगर खा के तुरंत गए सोने को तो ये इश्यू ज्यादा करके होता है। और यंग लोगों को जल्दी नहीं होगा, पर जैसे ही आप एज करेंगे तो होगा। जैसे कि हाँ, आप पहले, आप जब बीस तक बीस बीस साल के होंगे तो आप कुछ भी खा के लेट जाएँगे, कुछ नहीं होता आपको, सही है, कुछ नहीं होता क्योंकि आपका सब ऑर्गन चल रहा है, सही सही कर रहा है, मसल एकदम सब एक्टिव है। जैसे ही आप एज करते हैं धीरे धीरे सबका एज होने लगता है, तो आपका स्फिंक्टर सही से बंद नहीं हो रहा, तो आपको ये नहीं करेगा जितना आप चालीस के बाद जाएँगे। तो ज़्यादा करके अवॉइड करें खाना खा के डायरेक्ट सोने जाना। बोल ज़्यादा करके एटलीस्ट एक घंटा तो देना चाहिए बॉडी को। और अगर आपने खा लिया है और आपको चलना नहीं है, ठीक है मत चलिए, पर आप बैठिए, लेटना नहीं है तुरंत। अगर लेटना ही है आपको तो लेफ्ट साइड पे लेटिएगा ताकि वो स्टमक उल्टा, क्योंकि ये जो स्टमक का जो कर्व है वो आपके लेफ्ट में होता है, ताकि वो फिर एसिड स्टमक के इस कर्व में रहे ना कि ऐसे हो जाए, तो इस कर्व में रहेगा तो स्टमक का एसिड इधर ही रहेगा, इसलिए लेफ्ट साइड में लेटे। वो तो आपको आपके पेरेंट्स भी बता चुके होंगे, बट ये जो acid reflux है ये मोस्टली एज के हिसाब से होता है। ज़्यादातर रीज़न रात को ज़्यादा खा के तुरंत नहीं लेटने को। खाने के रात के खाने में और सोने के बीच में एटलीस्ट एक से दो घंटे का गैप होना चाहिए। और खाना खाने के बाद आपने पानी वानी पिया वो सही है। उसके बाद आपको आप डिजर्ट भी खाना है तो डिजर्ट को भी आपको टाइमिंग करना पड़ेगा, क्योंकि डिजर्ट यूजली फैटी होता है, थोड़ा सा ये होता है, तो वो फैटी भी आपके स्फिंक्टर को खोल सकता है, फैटी फूड भी, इसलिए उसको भी अवॉइड करें। अगर आपने खाया खाइए, नो प्रॉब्लम है, एक घंटे बाद लेटने जाइए या सोने जाइए, क्योंकि सोते वक्त जब जाएँगे तो बॉडी ऑटो मोड में चला जाता है ताकि वो आपको रिलैक्स कर सके। तो तब सब सिस्टम ऑटो मोड पे जाता है, क्योंकि वो पावर एनर्जी कंजर्वेशन समझ लो, एनर्जी कंजर्वेशन मोड पे चला जाता है। तो अगर स्फिंक्टर को टाइम नहीं मिला तो खुला रह जाएगा, तो उस फिर वही एसिड आएगा, तो सुबह उठेंगे तो थोड़ा अ, खट्टा खट्टा लगेगा हर चीज़, वो मोस्टली इसी का कारण है। तो अगर आपने खाने के दो घंटे बाद गए लेटने को तो ये मोस्टली नहीं होगा।
और अगर हो रहा है जलन का ज़्यादा एहसास है तो ओवर द काउंटर मेडिकेशन मिलता है आपको, एंटासिड्स खाने हैं। बेसिकली एसिड है, एसिड का मारना बेसिक चीज़ें होता है जिसका पीएच सात के ऊपर है। तो आजकल तो अल्कलाइन वाटर भी मिलता है, एंटासिड्स हो गया आपका, अ, वो डाइजीन हो गया, वो सब बेसिकली उसका ये एसिड का मारण है। और धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पानी भी पियेंगे तो वो अपने आप ही कम हो जाता है। बट अगर इसको अवॉइड करना है अपने लाइफ में, आपका एज हो चुका है और आप अब ऐसा नहीं करो कि एज हो गया तो होगा ही होगा, बट ज़्यादा करके तो होगा। तो जस्ट खाइए, दो घंटे बाद लेटिए, सब नॉर्मल रहेगा, पानी पीजिए अपना। जस्ट यहाँ इतना ही ध्यान रखें। ज़्यादा करके अगर हो रहा है ज़्यादा तो उसका मेडिकेशन भी है, बट जितना करके आपके अगर हैबिट में ये ना हो तो उतना बेटर होगा, तो आपका फूड पाइप उतना सही रहेगा। तो ये वीडियो में बस इतना ही मैसेज देना चाहता था। अ, फिर मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में।